इस वक्त की बड़ी खबर जातीय जनगणना से जुड़ी हुई सामने आ रही है। बता दें आपको कि नीतीश सरकार को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। आपको बता दें कि जातीय जनगणना पर रोक लगाने संबंधी याचिका को लेकर सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने सुनवाई से इनकार कर दिया है। आज सुप्रीम कोर्ट में दायर तीन याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो इस मामले में कोई सुनवाई नहीं करेगा। सरकार द्वारा की जा रही गणना को लेकर अगर किसी प्रकार की आपत्ति है तो याचिकाकर्ता को सबसे पहले पटना हाई कोर्ट में अपील दायर करनी होगी। पटना हाई कोर्ट में फैसले के बाद ही इस पर सुप्रीम कोर्ट में किसी प्रकार की सुनवाई होगी। जी हां, आपको बता दें कि इस वक्त की बड़ी खबर जातीय जनगणना से जुड़ी हुई सामने आ रही है। बता दें आपको कि आज नीतीश सरकार को सुप्रीम कोर्ट से ये बड़ी राहत मिली है, क्योंकि जातीय जनगणना पर रोक लगाने संबंधी याचिका को लेकर सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने सुनवाई से इनकार कर दिया है, जो इस वक्त की बड़ी खबर है। आपको बता दें कि आज सुप्रीम कोर्ट में दायर तीन याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये साफ कर दिया है कि वो इस मामले में कोई सुनवाई नहीं करेगा। सरकार द्वारा की जा रही गणना को लेकर अगर किसी प्रकार की आपत्ति है तो याचिकाकर्ता को सबसे पहले पटना हाई कोर्ट में अपील दायर करनी होगी। मतलब साफ है कि पटना हाई कोर्ट में अपील दायर करने के बाद ही इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो सकती है। ऐसे में आपको बता दें कि पटना हाई कोर्ट में फैसले के बाद ही इस पर सुप्रीम कोर्ट में किसी प्रकार की सुनवाई की जाएगी। इस वक्त की बड़ी खबर जातीय जनगणना से जुड़ी हुई सामने आ रही है, जो हम आपको बता दें कि आज नीतीश सरकार को सुप्रीम कोर्ट से ये बड़ी राहत मिली है, क्योंकि अंदेशा ये लगाया जा रहा था कि इस पर अब बड़ा फैसला आ सकता है, लेकिन इस पर सुनवाई करने से सुप्रीम कोर्ट ने साफ इनकार कर दिया है। बता दें आपको कि जातीय जनगणना जो है इन दिनों विवादों के बीच गिर गई थी। ऐसे में कई लोग इसका विरोध जता रहे थे, लेकिन फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने इस पर सुनवाई करने से मना कर दिया है। आज सुप्रीम कोर्ट ने दायर तीन याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो इस मामले में कोई सुनवाई नहीं करेगा। सरकार द्वारा की जा रही गणना को लेकर अगर किसी प्रकार की किसी को कोई आपत्ति है तो याचिकाकर्ता को सबसे पहले पटना हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाना होगा। मतलब साफ है कि पटना हाई कोर्ट में फैसले के बाद ही इस पर अब सुप्रीम कोर्ट में किसी प्रकार की सुनवाई हो पाएगी, जो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं।